रोज़ थोड़ी थोड़ी एक्स्ट्रा सफाई करूँगी ना तो बहुत जल्दी ही मेरा सारा काम ये निपट जाएगा। Good morning everyone and welcome to my vlog. काम में लगे उससे पहले हो जाए थोड़ी पेट पूजा। यहाँ आज नाश्ते में मैंने लिया है दही, जिसमें डले हैं चिया सीड्स, सेब, नख, अनार, केला और थोड़ा सा शहद। तो देखिए ड्रेसिंग तो हमारी चमक गई है। अब बारी आ जाती है इस टीवी के नीचे वाली रैक की, जिसमें है कुछ किताबें, कुछ डायरी, कुछ क्राफ्ट का सामान और बहुत सारी एल्बम। और जो भी कुछ कभी-कभी ऐसा होता है ना हाथ में आ जाता है, वो कहाँ रखे कहाँ रखें, वो ऐसी ही छोटी-मोटी किसी रैक में वो रख जाता है। तो आज मेरे को ये ठीक करना है। फ़िलहाल तो मैंने इसके अंदर से सारा सामान निकाला, ये निकला इसमें से माइक। <laughs> अब तो मैं इसका यूज़ भी नहीं करती हूँ। ये मैंने तब लिया था जब मैंने अपना यूट्यूब स्टार्ट किया था। पर आलम अब ये है कि ना रखते बन रहा है ना हटाते बन रहा है। जैसे जब हम वेट लॉस की बात करते हैं तो एकदम से बड़ा टारगेट ना रख के भाई दो किलो वज़न कम करेंगे दस दिन में, इस तरह का सोचते हैं। ऐसे ही पता है ये फार्मूला भी मैंने अपने सफाई में लगाया हुआ है कि एकदम से मैं ऐसा नहीं सोचूंगी कि आज ये पूरा कमरा ही साफ़ कर देना है, तो भैया ऐसा नहीं हो पाएगा, बहुत सारा समय भी उसमें जाएगा और शायद थकावट भी मुझे ज़्यादा हो जाए। लेकिन हाँ, अभी दिवाली में भी टाइम है तो ज़बरदस्ती इतना बोझ लेने की भी मुझे ज़रूरत नहीं है। रोज़ थोड़ा थोड़ा भी करेंगे ना एक्स्ट्रा काम तो वो भी आसानी से पूरा हो जाएगा। क्राफ्ट का सामान यार ऐसा होता है कि समझ में नहीं आता इसे रखें कि हटाएं, इतने कागज़ पत्री इकट्ठा हो जाते हैं, हटा दो तो ये लगता है कहीं इसकी ज़रूरत ना पड़ जाए, फिर उसको ख़रीदते फिरो। भाई इन सबको रखना ही पड़ता है। और वैसे भी अब ये बड़ी भी हो रही है, नाइन्थ क्लास में आ गई है, तो बस इसकी स्कूलिंग होते ही फिर मैंने ये सारा कागज़ पत्री हटा ही देना है या किसी में ज़रूरतमंद बच्चे को वो दे दूँगी। इन सबको तो मैंने जचा लिया, फिर इसके बाद हाथ लग गई मेरे एल्बम। मेरा जो काम इतना जो फास्ट चल रहा था ना वो हो जाता है स्लो। अब भाई पुरानी यादों में खोने का किसका मन नहीं करता। हमारी इनकी तस्वीरें, मेरी पैराग्लाइडिंग वाली तस्वीरें, बच्चे जब छोटे छोटे से थे वो तस्वीरें, इन्हें तो देख करके मैं खो ही गई। बड़ी मुश्किल से अपने आप को इन सब से निकाला और फाइनली मेरी रैक हो गई है पूरी तरीके से साफ। इसके बाद इस सफाई में मुझे मिला ये, ये हमने एक मेले से लिया था, इसकी बैटरी अभी भी चालू थी। फिर मेरा मूड थोड़ा सा और कर गया अलमारी को ठीक करने का, फिर मैंने वो भी निपटा लिया। इस बीच दोपहर में लंच भी कर लिया था। अब ये हो गया है शाम का टाइम। अब मैं बना रही हूँ यहाँ पर बनाना शेक।
वैसे सुबह तो कम, लेकिन रात में अक्सर रागी या जौ की रोटी बन रही है। इसे मैं कैसे बना रही हूँ, दो चम्मच तो जैसे मैंने ये रागी वाला आटा ले लिया और फिर दो ही चम्मच मैंने सादा जो गेहूं का आटा है वो ले लिया, क्योंकि प्योर रोटी है वो मैं बना नहीं पाती हूँ, थोड़ा मुझे गेहूं का आटा मिक्स करना ही पड़ता है। तो बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके फिर मैंने इसका आटा ये गूंथ लिया है। अब मैं बनाऊंगी इसकी रोटी। आज डिनर में वैसे कुछ ज़्यादा खास नहीं बनाया है, बरी आलू की सब्ज़ी बनाई है, वो मूंग की दाल की बड़ी होती है ना वो वाली। और बाकी आप लोग बताइए, आप लोगों के यहाँ कैसा चल रहा है, आप लोगों ने सफाई शुरू करी कि नहीं? भाई housewife ke liye तो थोड़ा सा मैं कहूँगी कि आसान होता है, लेकिन भाई वर्किंग के लिए तो थोड़ा कठिन होता है, उनको समय निकालना काफ़ी मतलब मुश्किल रहता है और फिर जॉब के बाद थकान भी काफ़ी हो जाती है। लेकिन भाई salute है उनको जो दोनों काम बड़े हैं उससे हैंडल कर लेती हैं। और यहाँ देखिए कितनी अच्छी बन गई है ये रोटी, एकदम गोल भी बनी, बिल्कुल वैसी नहीं हुई। और बस इसको सेक लिया जाएगा। अच्छा, गेहूं की रोटी से ये ज़्यादा बढ़िया रहती है, सुपाच्य भी होती है, पेट भी सुबह अच्छे से साफ़ होता है। तो चलिए मैं लगा लेती हूँ अपनी प्लेट। ये आ गई हमारी बरी आलू की सब्जी, साथ ही मैंने ले ली है दो रोटी, थोड़ा सा सलाद। सलाद में आज ज़्यादा कुछ नहीं था तो बस प्याज ली, और हाँ मैंने चावल भी बनाए थे तो थोड़ा सा चावल। तो चलिए इस vlog का मैं यहीं एंड करती हूँ, फिर मिलूँगी आपसे, तब तक के लिए tata, bye bye and thanks for watching.